हाई एवरीबरन बैकम बैक तो मैं चैनल फ्रेंज्स आज़ की जो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हूं वह मैंगो श्रीखंट की रेसिपी है जो बहुत ही जादा लजीज बनकर तयार हुआ है और दही में आम मिला देना ही मैंगो श्रीखन बनाना नहीं होता है बलकि एक प्रॉसेस में आज आपके साथ शेयर करूँगी इसकी वज़े से इतना ज़्यादा क्रीमी और स्मूध बना है आप इसका टेक्स्च्चर देख ही सकते हैं आपको मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीज़ेगा अब इस मांट वोटरिंग्स रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं और बहुत ही जादा सिंपल सी रेसिपी है तो यहाँ पर शरीखन बनाने के लिए मैंने एक आम ले लिया है तो यहाँ पर बड़े आम का यूज़ कर रहे हूं आप चाहे तो दो चोटे आम भी ले सकते हैं इसको अच्छे से वाश करने के बाद में अब इसको कट करेंगे तो अब इसे भी प्रैंस मैंगो का सीजिन चली रहा है और ऐसे में मैंगो शीखन बहुत अच्छा लगता है और वैसे भी समढ़ में उदही का इस्तमाल है जादा से जादा करते ही ही जो सारा हमने अल्प है वो इसको निकाल देंगे इस तरीपे से कुछ को मैंने इस तरह के से बड़े पीसे कर लिया एक छोटे पीसे भी में इस तबाद में सिट्बाल करने है तो जो बड़े पीसे हमें पहले एक ग्राइंडर जार लेंगे और इसका एक स्मूध पेस्ट रेड़ी कर लिए कि यह लिए आम का वे स्मूथ पेस्ट वेडी कर लिया है आप तेख भी सकते हैं और अब यहां पर हम लेंगे दही को यहां पर में आदा किलो दही का इस्तेमाल कर रही हूं करें एक दम नहीं करेंगे नहीं दाल कर करेंगे आपर से तब ही कहाई कर ने तो फिर्स रहे थो करने से जो हमें ग्राइज़ शुलिंग Ya पानी भी नहीं होगा अगर हम इसी तरी के से दखी का इसे तो ऐसा करने से जो श्री घंडे हमारा वह बुखा जादा पतला हो जाएगा जो बिल्कुल भी खाने में अच्छा नहीं लगेगा इसके बाद इसको हम फ्रिज में लग देंगे लग दो से तीन घंटे के लिए अच्छा से मिचोड़ कर हमें सारा जो पानी सदही का अलब कर लिया है आप देखी सकते हैं और इस पानी को आप फेकिएगा मत इसका इसका इस्तमाल आप कड़ी बनाने में भी का सकते हैं और अब इसके लिए को 2-3 घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे फिर में आपको दिखाऊंगी कि इतना स्थूद टेक्सटर इस बहुत ही जादा स्मूद टेक्सटर इसका बहुत जादा थिक हो चुका है यह बहुत जादा क्रीमी हो गया है और यह प्रोसेस करना हमे जिए को अब ग्यां तो अबक्रण," सब्रुद करने भी होटेंगे अब आज़ाब की रख देंगे हमें और तब देंगे तकि अब म मनिकंद आ यह लतसे, शुछा से बहुत बहुत, बहुत बहुत करना देंगे सबदेरए घुक, रख मुद्धिक है इसे लाजे कि अध़र तो इससे इसका जो फ्लेवर हो बहुत अच्छा हो जाता है यहां में हरी लाचिका पाउडर इसमें एड़ कर दूंगे और इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे शूगर पाउडर हरी लाचिका पाउडर डालने के बाद में स्कुछी से लेक्स कर लेंगे हम अब इसमें एड़ करेंगे शुगर पाउडर जहां पर में टेबल स्पून के राउंड शुगर पाउडर एड़ कर रही हूं आप चाहें तो अपने जायके के कोडिंग भी इसको एड़ कर सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो डिपंड करता है कि आप जो जिस आम का इस्तमाल आप कर रहे हूं वो कैसा है अगर वो जादी तेज मीटा है तो शुगर आपका मैट कीजिएगा और अब जो हमने आम को ग्राइंड करके रखा था उसका पेस्ट भी इसमें एड़ क कि यह बहुत अच्छे लगते हैं सभी किसे श्रीखन में और अब बाद में इंको मिक्स कर लेंगे अच्छे से तो चली श्रीखन तो हमारा रेडी हो चुका है अब इसको सर्व कर लेते हैं तो यहां पर मैंने दो चोटे-चोटे कांच के ग्लासेज लिए हैं इसके अंदर मैंने रैजिए वתי खरों मैं तोॉटे को पहले है तो हम सर्व कर दोंगे जरूर दो पर दो है के अमरे डिए को तो कैसे लिए को उनकी न मैं अचिशन कर देंगी तो यहां पर मै हमें इसको तो चंट कर दिया हैं अब थोड़ा सब्सक्ताуса निढ च opens एब्कियाया ज़ने र यहां पर पिस्टा और काजू और वदाम का इस्तेमाल कर रहे हो आप चाहें तो अपनी चोरिस की अकॉर्डिंग को ही ड्राइफुक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं अब इसको गार्णिश करने के बाद में हम इसको फ्रिज में रख देंगे दो ते तीन घंटे के लिए ताकि अच्छा से ठंडा हो जाए और उसके बाद इससे सर्प करेंगे हमारा थंडा थंडा मेंगो श्रिखन एक दम खाने के लिए तयार है आई होप आपको मेरी रैसिपी ज़रूर पसंद आईगी अगर आपको मेरी रैसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और मुझे मेरे फेस्बुक पेज पर भी फोलो जरूर कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर वाच